आज की इस वीडियो में आपको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से वैकेंसी आ रही है, जो भारत डायनामिक्स से पीएसयू है, जिसके तरफ से वैकेंसी आपको देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पर देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइज है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में डायरेक्टली आता है भारत डायनामिक्स लिमिटेड। तो इसके तरफ से भी वैकेंसी आउट की है। जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। इसमें डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी है, बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी है, और अगर आप आईटीआई कर रखे हैं तो भी आपके लिए भी वैकेंसी है। इसमें आईटीआई के लिए भी अलग अलग ट्रेड है, डिप्लोमा के लिए अलग अलग ब्रांच है और बी बी टेक वालों के लिए भी अलग अलग ब्रांच के लिए वैकेंसी यहाँ पर निकली है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, सभी लोग इसमें अप्लाई कीजिएगा। कैसे इसको अप्लाई करना है, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सभी कुछ मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह के जॉब्स वैकेंसी आप मिस नहीं करोगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूँ। तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। भारत डायनामिक्स लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी आ रही है और ये देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइज है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में ये आता है। और डेट देख सकते हैं ट्वेंटी ऑफ फरवरी 2023 के डेट में ये रिलीज़ की गई है। और अभी इसमें एप्लीकेशन इनवाइट किया गया है एलिजिबल इंडियन नेशनल्स के लिए। तो कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं ऑल इंडिया से, जरूर से आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले क्वालिफिकेशन दिखा दूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट क्लास 60% मार्क्स अगर आप बी बी टेक या बी एस सी इंजीनियरिंग में 4 ईयर का कर रखें या integrated M E M tech course कर रखें तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करें डिप्लोमा वालों के लिए तो यहाँ पर देख सकते हैं 3 ईयर का डिप्लोमा और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन या कोर्स कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग से होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर 3 ईयर का डिप्लोमा इक्विवेलेंट कोर्स यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग ये सभी डिसिप्लिन से कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई अगर आप फीटर ट्रेड से कर रखे हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद आईटीआई कर रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, रेडियो मैकेनिक, तो ये सभी से कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो सबसे पहला नंबर पोस्ट है प्रोजेक्ट इंजीनियर या प्रोजेक्ट ऑफिसर के नाम से यहाँ पर पोस्ट है। और दूसरा जो यहाँ पर है प्रोजेक्ट डिप्लोमा या ट्रेड असिस्टेंट के नाम से है। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर वाले में यहाँ पर आपका mechanical, electronics, computer science, aeronautical ये सभी ब्रांच से अगर आप बी बी टेक कर रखें तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे फर्स्ट क्लास 60% मार्क्स के साथ अगर आप बी बी टेक या बी एस सी इंजीनियरिंग में कर रखें तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो इंटरव्यू होने वाला है वो 4 मार्च 2023 को रखा गया है। तो ये डेट और टाइम को ज़रूर से आप लोग इस लोकेशन पर पहुँच जाइएगा। यहाँ पर आपका इंटरव्यू, वॉक इन इंटरव्यू होने वाली है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपका एम या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा दो ईयर का कर रखें तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट पोस्ट का नाम है और यहाँ पर मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और ये सभी ब्रांच यहाँ पर फिटर और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड के लिए यहाँ पर डिप्लोमा और आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है, जिसमें कि थ्री ईयर का डिप्लोमा और उसके इक्विवेलेंट कोर्स में अगर आप कर रखे हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूव्ड या रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट होना चाहिए। उसके बाद जो डिप्लोमा वाला का दूसरा वैकेंसी है, इसमें थ्री ईयर का डिप्लोमा अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो वॉक इंटरव्यू का डेट है फिफ्थ ऑफ मार्च 2023 इसमें दिया गया है। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए, जिसमें कि आईटीआई अगर आप फीटर ट्रेड से कर रखे हैं या आईटीआई इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक या रेडियो मैकेनिक से कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसका भी इंटरव्यू का डेट यहाँ पर सेम रखा गया है। इसमें आप लोगों से एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, जिसमें कि प्रोजेक्ट इंजीनियर या प्रोजेक्ट ऑफिसर या डिप्लोमा असिस्टेंट या प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट सभी के लिए मिनिमम आपके पास वन ईयर का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है। अगर जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग भी कर रखे हैं नेट्स पोर्टल के थ्रू वन ईयर का, वो भी एक्सपीरियंस के आधार पर काउंट किया जाएगा। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट न्यूली पास आउट होते हैं आप लोग अप्रेंटिसशिप भी ट्राई करते रहिए, क्योंकि बहुत सारे डिपार्टमेंट में जैसे कि ये जो बीडीएल है इसमें अगर कोई कैंडिडेट कर रखे होंगे अप्रेंटिसशिप तो यहाँ पर वन ईयर का एक्सपीरियंस के रूप में आपको अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग को भी काउंट किया गया, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें एज क्राइटेरिया की, तो यहाँ पर जो मैक्सिमम एज रखा गया है आपका अनरिजर्व कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का 28 ईयर्स इसमें रखा गया है, जिसमें कि कुछ रिलैक्सेशन भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि एससी एसटी कैटेगरी के लिए फाइव ईयर्स का, ओबीसी कैटेगरी के लिए थ्री ईयर का। अब बात कर लेते हैं इसमें आपकी सैलरी या रिन्यूमरेशन कितनी मिलने वाली है। तो प्रोजेक्ट इंजीनियर या ऑफिसर के पोस्ट फर्स्ट ईयर में यहाँ पर आपका थर्टी थाउजेंड और सेकेंड ईयर में थर्टी थ्री थाउजेंड पर मंथ आपको यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिलेगी। थर्ड ईयर में थर्टी सिक्स और फोर्थ ईयर में थर्टी नाइन। और प्रोजेक्ट असिस्टेंट या डिप्लोमा के वालों के लिए यहाँ पर twenty five, twenty six, twenty eight और ट्वेंटी नाइन पर मंथ यहाँ पर आपको मिलने वाली है। और प्रोजेक्ट असिस्टेंट ट्रेड आईटीआई वालों के लिए ट्वेंटी थ्री से लेकर के ट्वेंटी सेवन के बीच में आपको मिलने वाली है। बात करें इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस इसमें वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर रखा गया है, यानी कि कोई भी इसमें एग्जाम नहीं होने वाली है। बिल्कुल आप लोग इसमें जाइए, वॉक इंटरव्यू अटेंड कीजिए, उसमें अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं तो डायरेक्टली आपका इसमें जॉब्स लग सकती है। यहाँ पर आपको मेट्रो स्टेशन यहाँ पर दिया गया है, ये कर्नाटका का एड्रेस है बेंगलुरु को। यहाँ पर आपको पहुँच करके वॉक इंटरव्यू अटेंड करना होगा। यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया गया है, तो इस एप्लीकेशन फॉर्मेट को आपको डाउनलोड कर लेना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर कैसे सिलेक्शन होना है, तो 75% वेटेज आपका मार्क का ही रहेगा, 10 मार्क आपका एक्सपीरियंस का लिया जाएगा और 15 मार्क आपका इंटरव्यू का ऐड होकर के टोटल 100 मार्क पर इस तरीके से सिलेक्शन होने वाली है। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है, जिसमें ओनली इंडियन नेशनल्स एलिजिबल हैं।
तो आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं ऑल इंडिया से, जरूर से आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये जो नोटिफिकेशन पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। उसका जो लिंक है कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।